Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे, जो उत्तर प्रदेश की आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं, यहाँ पे पहला प्रश्न दिया गया है। पहला प्रश्न यहाँ पे है, उत्तर प्रदेश में शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? शेख सलीम चिश्ती की दरगाह स्थित है फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी में। जौनपुर में स्थित झाझरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? इब्राहिम सरकी ने, इब्राहिम सरकी ने। बाले मियाँ की दरगाह उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? मेरठ में। सूफी संत शाह अलाउद्दीन साबिर की दरगाह उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? कलियर में। कहाँ पे? कलियर में। सूफी संत सैयद अब्दुल रज्जाक की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? बासा बाराबंकी में, बासा बाराबंकी में। संत हजरत सुल्तानुल आरफीन की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है? बदायूं में। कहाँ पे? बदायूं में। फकीर सैयद सालार मसूद गाजी की दरगाह उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? बहराइच में। कहाँ पे? बहराइच में। उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार स्थित है? देवा में। कहाँ पे? देवा में। संत सैयद महमूद शाह अशरफ जहांगीर की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है? किछौछा अंबेडकर नगर, किछौछा अंबेडकर नगर में। मुगल शासक अकबर द्वारा निर्मित अनेक छतरियों वाली प्रसिद्ध जामा मस्जिद उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी में। औरंगजेब के गवर्नर बहराम खां द्वारा बनाई गई चुनार मस्जिद उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर है? मिर्जापुर में। कहाँ पे? मिर्जापुर में। सरकी सुल्तानों द्वारा जौनपुर में निर्मित सर्वश्रेष्ठ मस्जिद कौन सी है? अटाला मस्जिद। कौन सी मस्जिद? अटाला मस्जिद।
निम्न में से किसने सितार का आविष्कार किसने किया था? सितार का आविष्कार किया था अमीर खुसरो ने। अमीर खुसरो ने। उत्तर प्रदेश में जौनपुर ज़िले की कहार जाति द्वारा किए जाने वाला नृत्य कौन सा है? चौरसिया नृत्य। कौन सा नृत्य? चौरसिया नृत्य। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर ज़िले में आदिवासियों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? कर्मा नृत्य। कर्मा नृत्य। निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा गलत है? राय नृत्य बुंदेलखंड, छोलिया गोरखपुर, सीला मिर्जापुर, कर्मा मिर्जापुर। तो यहाँ पे छोलिया गोरखपुर ये ऑप्शन गलत दिया गया, जबकि राय नृत्य बुंदेलखंड में होता है, सीला मिर्जापुर, कर्मा भी मिर्जापुर में। बुंदेलखंड के कुम्हारों में प्रचलित नृत्य जिसमें स्त्री पात्रों की भूमिका भी पुरुष करते हैं, कौन सा है? धुरिया समाज नृत्य। कौन सा नृत्य? धुरिया समाज नृत्य। उत्तर प्रदेश का कौन सा नृत्य जिसमें नर्तक कुश्ती लड़ने, कबड्डी खेलने और चिड़ियों जैसी चेष्टाएँ करते हैं? नटवरी नृत्य। कौन सा? नटवरी। उत्तर प्रदेश में अवधी व भोजपुरी भाषा वाले क्षेत्रों में कौन सा लोकगीत गाया जाता है? बिरहा लोकगीत। बिरहा लोकगीत। उत्तर प्रदेश में बुंदेलखंड क्षेत्र में वीर रस से भरपूर प्रसिद्ध गायन शैली कौन सी है? आल्हा। उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन किस पद्धति द्वारा होता है? एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। उत्तर प्रदेश से लोकसभा हेतु निर्वाचित संसद सदस्यों की संख्या कितनी है? अस्सी। कितनी है? अस्सी। उत्तर प्रदेश विधानसभा के निर्वाचन हेतु किसी प्रत्याशी की आयु कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। कितनी? पच्चीस वर्ष। उत्तर प्रदेश विधानसभा परिषद के कितने सदस्यों को राज्यपाल मनोनीत करता है? दो सदस्यों को। उत्तर प्रदेश विधान परिषद के कितने सदस्य स्नातकों तथा शिक्षकों द्वारा चुने जाते हैं? अठारह सदस्य। कितने? अठारह सदस्य। उत्तर प्रदेश विधान परिषद के कितने सदस्य प्रति दो वर्ष के पश्चात अपना स्थान रिक्त करते हैं? एक बटे तीन सदस्य। एक बटे तीन।
उत्तर प्रदेश में प्रथम बार लोकायुक्त के पद की व्यवस्था कब की गई थी? 1975 के लोकायुक्त अधिनियम के अंतर्गत। उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त श्री बिशंभर दयाल को इस पद पर कब नियुक्त किया गया था? कौन से पद पर? लोकायुक्त के पद पर। 14 सितंबर 1977 को। 14 सितंबर 1977 को। उत्तर प्रदेश विधान परिषद विधानमंडल का कौन सा सदन कहलाता है? उच्च सदन। उच्च सदन। उत्तर प्रदेश में नगर पालिका के गठन हेतु किसी नगर की जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? बीस हजार। बीस हजार। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किन नगरों में महापालिका नहीं है? कानपुर, लखनऊ, जौनपुर, सहारनपुर, इलाहाबाद, मेरठ, आगरा, वाराणसी। तो जौनपुर और सहारनपुर में नगर में महापालिकाएँ नहीं हैं। उत्तर प्रदेश ग्रामीण क्षेत्रों में शासन प्रबंधन व विकास हेतु किस संस्था का गठन किया गया है? जिला परिषद का। जिला परिषद का। उत्तर प्रदेश राज्यपाल का कार्यकाल सामान्यतः कितने वर्षों का होता है? पाँच वर्षों का। पाँच वर्षों का। उत्तर प्रदेश राज्यपाल पद के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष। पैंतीस वर्ष। उत्तर प्रदेश के लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। कौन करता है? राज्यपाल। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल को निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार प्राप्त है? विधानमंडल को आमंत्रित करने, विसर्जित करने व स्थगित करने का अधिकार, विधानसभा को भंग करने का अधिकार, अध्यादेश जारी करने का अधिकार, या फिर उपरोक्त सभी अधिकार। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी अधिकार। प्रदेश के कुछ विषयों पर अध्यादेश जारी करने के लिए राज्यपाल को किसकी स्वीकृति लेने की आवश्यकता होती है? राष्ट्रपति की। राष्ट्रपति की। विधानसभा में धन विधेयक किसकी सिफारिश के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता? राज्यपाल की सिफारिश के बिना धन विधेयक विधानसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता।
उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति किसके परामर्श से करता है? राज्यपाल के परामर्श से, राज्यपाल की सलाह लेकर। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति किसके परामर्श से राष्ट्रपति शासन लागू करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कि राष्ट्रपति को अगर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करना है तो सलाह लेता है राज्यपाल की राज्यपाल की।